नमस्कार। हाल ही में एक रिपोर्ट आई है जिसमें यह बताया गया है, नई Delhi दुनिया की सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड capital city है तथा भारत के 35 राज्य top 50 most polluted city में शामिल हैं। यह रिपोर्ट आई क्यू ए आर एक स्विस संस्था है, उसने तैयार किया है, जिसने 106 देशों के एयर क्वालिटी को मेजर किया है और अपनी रिपोर्ट बनाई है। इस रिपोर्ट में सबसे पहले पर है Hotan city, जो चाइना की है। उसके बाद गाज़ियाबाद, बुलंदशहर, और अगर आप देखते जाएंगे तो इसमें 35 शहर हैं जो टॉप 50 सिटीज़ में शामिल हैं। तो हम इसे ही विस्तारपूर्वक समझेंगे तथा यह भी जानेंगे कि air pollution क्या होता है, क्यों होता है और इससे किसी देश की इकॉनमी और एक व्यक्ति के फिजिकल हेल्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है और उसको रोकने के लिए सरकार या पब्लिक क्या कर सकती है। सबसे पहले air pollution. Air pollution हवा में पॉल्यूटेंट जैसे कि nitrogen dioxide, ozone, particulate matter के मिल जाने से हवा इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है जिसकी वजह से एक इंसान के हेल्थ तथा एक इन्वायरमेंट में बुरा प्रभाव पड़ता है। यदि हम यह समझें कि air pollution की मुख्य वजहें क्या हैं तो इसको हम इन चार पॉल्यूटेंट के द्वारा समझ सकते हैं, क्योंकि यही चार पॉल्यूटेंट सबसे ज़्यादा कॉमन और सबसे हार्मफुल होते हैं। तो सबसे पहला है पार्टिकुलेट मैटर, जिसे शॉर्ट फॉर्म में पीएम बोला जाता है। दूसरा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, तीसरा है ओजोन और चौथा है सल्फर डाइऑक्साइड। पार्टिकुलेट मैटर एक मिक्सर होता है सॉलिड और लिक्विड का, जिसमें carbon, sulphate, nitrate, mineral dust, complex organic chemicals तथा हवा में लटकते हुए पानी की बूंदें भी हो सकती हैं। पार्टिकुलेट मैटर को हम उसके साइज के हिसाब से नेमिंग करते हैं, यानी यदि उसका यदि उसके अणु 10 माइक्रोन के हैं तो हम उन्हें पी एम टेन, यदि 2.5 माइक्रोन्स है तो उसे पी एम टू पॉइंट फाइव बोलते हैं। यही दोनों P M ten and P M two point five सबसे ज़्यादा डैमेजिंग पार्टिकल्स हैं, क्योंकि ये इतने सूक्ष्म होते हैं कि इस इंसान के लंग या इंसान के शरीर में सांस के द्वारा चले जाते हैं, जिसकी वजह से शरीर में बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। यदि इस पिक्चर में आप देखेंगे तो एक ह्यूमन हेयर का जो वो 50 से 60 माइक्रोन का डायमीटर होता है और एक सैंड जो होता है उसका डायमीटर 90 माइक्रोन होता है।
लेकिन पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन का जो डायमीटर होता है respectively two point five microns and ten microns होता है। इस वजह से ये इतने डेट्रीमेंटल होते हैं कि हमारे लंग्स में भी चले जाते हैं, जिनकी वजह से कई प्रकार की बीमारियाँ होती हैं। उनमें सबसे मुख्य है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, हार्ट डिजीज होते हैं, सी ओ पी डी स्ट्रोक आता है तथा लंग कैंसर हो सकता है। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट में बताया गया है कि हर साल लगभग air pollution की वजह से सत्तर लाख लोगों की मौत हो जाती है तथा विश्व की 91% पॉपुलेशन बैड एयर क्वालिटी में रह रही है। Air pollution का इफेक्ट हमारे शरीर पर यानी फिजिकल हेल्थ पर तो होता ही है, उसका बहुत बड़ा इफेक्ट किसी देश की इकॉनमी पर पड़ता है। एक एस्टिमेशन है वर्ल्ड इकॉनमी को हर साल पाँच ट्रिलियन का लॉस होता है, क्योंकि बैड एयर की वजह से इंसान की प्रोडक्टिविटी घटती है, जिसकी वजह से उसका वर्क फोर्स और उसका मेंटल एबिलिटी भी डिक्रीज होता है। तो आइए जानते हैं कि एयर क्वालिटी को मेजर कैसे करते हैं। इसको मेजर करने के लिए एक एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है जो जीरो से पाँच सौ डिग्री के बीच में होता है। यदि आप इस चार्ट में देखेंगे तो हम एयर क्वालिटी इंडेक्स को छः भागों में डिवाइड कर लेते हैं। पहला होता है कि जीरो से फिफ्टी, यानी जो बढ़िया होता है जिसमें रहा जा सकता है। मॉडरेट होता है फिफ्टी वन टू हंड्रेड, इसमें एक हेल्दी पर्सन तो रह सकता है, लेकिन जो सेंसिटिव ग्रुप हैं उनको थोड़ी समस्या आ सकती है। फिर भी यह एयर क्वालिटी एक्सेप्टेबल है। लेकिन इसके ऊपर जितनी भी एयर क्वालिटी है, यानी एक सौ एक से लेक से जितनी ऊपर है, वे सेंसिटिव ग्रुप के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। और एक सौ एक से लेकर एक सौ पचास यह अनहेल्दी होता है सेंसिटिव ग्रुप के लिए। सेंसिटिव ग्रुप में हम उनको बोल सकते हैं जिनको किसी प्रकार की रेस्पिरेटरी डिजीज़ या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है। एक सौ इक्यावन से लेकर दो सौ के बीच में अनहेल्दी होता है। यह जनरल पब्लिक के लिए भी और सेंसिटिव ग्रुप के लिए। दो सौ एक से लेकर तीन सौ तक अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स है तो वेरी अनहेल्दी है, वहाँ पे हेल्थ अलर्ट इशू कर दिया जाता है। और लास्ट तीन सौ एक या उससे ऊपर है तो वह हजार्डियस कंडीशन है, वह स्थान रहने योग्य नहीं होता है। अब अगर आप यह सोच रहे होंगे कि एयर कि Delhi की एयर क्वालिटी कैसी है, एक्सपर्ट का मानना है कि Delhi में एक दिन सांस लेना पंद्रह से बीस सिगरेट के पीने के बराबर है। तो इससे आप समझ सकते हो कि सिचुएशन कितनी ग्रेव है। Delhi जो कि हमारे देश की राजधानी है, यदि उस शहर की यह स्थिति है तो हमें इसको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए और इसके को सही करने का उपाय ढूंढना चाहिए। आई क्यू एयर ट्वेंटी ट्वेंटी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की top ten worst air quality वाली कंट्री इस प्रकार है। पहले पर है बांग्लादेश, जिसके यहाँ एवरेज ए क्यू आई इंडेक्स यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स एक सौ बासठ है।
पाकिस्तान एक सौ तिरपन, इंडिया एक सौ इकतालीस और बाकी सभी देश हैं Mongolia, Afghanistan, Oman, Qatar, Kyrgyzstan, Indonesia, Bosnia. अगर आप ध्यान से देखोगे तो मोस्टली साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं और वे कुछ देश, चुनिंदा देश हैं जिनके यहाँ एयर क्वालिटी सबसे अच्छी है। उस पर पहला है प्यूर्टो रिको। यदि आप ए क्यू आई इंडेक्स देखोगे तो पंद्रह है। यदि आप इसे भारत से कंपेयर करोगे तो आपको अंतर स्पष्ट समझ में आएगा। यह एक पिक्चर है, आप देख सकते हो कि जो राइट हैंड साइड है यह कोरोना के समय में ली गई थी, जब पूरे देश में लॉकडाउन लगा था। और दूसरी पिक्चर नॉर्मल दिसंबर जनवरी महीने की है। आप दोनों पिक्चर में स्पष्ट अंतर देख सकते हो। आई थिंक अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि air pollution क्या होता है और कैसे मेजर करते हैं। अब एक लास्ट जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि हम इसको air pollution को कैसे रोक सकते हैं। तो इसको हम दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं, एक पब्लिक और एक गवर्नमेंट अपनी तरफ से क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि एक पब्लिक, एक आम जनता air pollution को रोकने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए क्या कर सकती है। पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का यूज करें। दूसरा है, आप खुले में वेस्टेज को यूँ ही न जलाएं, उसके वजह से वहाँ की एयर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। तीसरा है कि आप पैदल या साइकिल का उपयोग करें। और चौथा कि आप एनर्जी को कम से कम एनर्जी का उपयोग करें, जैसे एसी, कूलर, यदि ज़रूरत ना हो तो उसको यूज ना करें, क्योंकि उससे भी एनर्जी का कंजम्पशन ज़्यादा बढ़ता है। ये तो रहा एक पब्लिक क्या कर सकती है, इसमें बहुत सारे और भी हो सकते हैं, लेकिन मैंने मुख्यतः इनको चार भागों में डिवाइड करके आपको बताया है। और एक गवर्नमेंट, गवर्नमेंट अपनी तरफ से फ्यूल एफिशिएंट जो मेथड है ट्रांसपोर्टेशन उनको प्रमोट कर सकती है, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल हो गया, अभी आज हाइड्रोजन कार्स की बात चल रही है। दूसरा है कि पब्लिक में एक अवेयरनेस फैलाए, लोगों को समझ में आए कि ऐसा करना क्यों ज़रूरी है, इसके क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं या उनके परिवार के सदस्यों पर उसका क्या-क्या प्रभाव पड़ सकता है। तीसरा, सरकार एक स्ट्रिक्ट मेजर भी ले सकती है ताकि लोगों को एक डर बना रहे, यदि वे गंदगी करेंगे तो उनको सज़ा भी हो सकती है। और लास्ट और चौथा सबसे इम्पोर्टेंट, प्रोवाइड अल्टरनेट सॉल्यूशन। ऐसा देखा गया है कि अधिकांश उत्तर भारत में फसल कटने के बाद जो बचे हुए भाग को जला दिया जाता है, जो सबसे मुख्य रीजन है Delhi जैसे शहरों में प्रदूषण होने का। बट जो अभी air pollution है उससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हो ताकि आपकी हेल्थ सुरक्षित रहे, तो उसमें कुछ मुख्य तीन चार चीज़ों को किया जा सकता है कि आप बाहर जब भी निकले मास्क पहन कर निकलें, संभव हो तो आप जहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा हो वहाँ जाने से बचें। यदि एयर क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो तो आप अपने घर में एयर फिल्टर का उपयोग कर सकते हैं। ये कुछ उपाय हो सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि और क्या-क्या किया जा सकता है या सरकार air pollution को रोकने के लिए क्या कर सकती है, तो आप अपने सुझाव नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।